हेलो फ्रेंड, swagat hai aap sabhi logon ka hamare is video mein. Friend, आज के video में हम बात करने वाले हैं कि हम लोग अपने 4G phone में 5G internet कैसे इस्तेमाल करेंगे। और हाँ, अगर हमारे पास 5G phone है तो हम उसमें अपना 5G network को Active कैसे करेंगे। आज हम आपको अपने इस video में दोनों चीज़ के बारे में बहुत ही अच्छे तरह से डिस्कस करके बताएंगे। आपको एक काम करना होगा, इस video को पूरा देखना होगा। आप अगर मेरा इस video को पूरा देख लेंगे तो आप जान जाएंगे कि आप अपने 4G phone में 5G internet कैसे इस्तेमाल कीजिएगा और 5G phone के अंदर आप अपना 5G का इंटरनेट और नेटवर्क कैसे Active कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, video को स्टार्ट करते हैं। एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपको मेरा video pasand आएगा तो आप इस चैनल को subscribe और इस video को एक लाइक और इस video को अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मेरे पास जियो का सिम है, इसलिए हम जियो एप्लीकेशन के थ्रू आपको बताएंगे कि 5G internet कैसे Active करेंगे और 4G phone में 5G internet कैसे चलाएंगे। तो यहाँ से हम अपने जियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। फ्रेंड, जियो एप्लीकेशन आप जब भी ओपन कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, अगर आपके पास welcome offer नहीं आ रहा है 5G network Active करने का तो आप घबराइए मत, हम आपको एक मिनट के अंदर बता रहे हैं वो कहाँ पर है। आपको यहाँ पर मोबाइल का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर दिखाएगा, ये जो आपको ब्लर दिख रहा होगा, यहाँ पर आपने कितना डेटा यूज किया है और कितना डेटा आपका बचा हुआ है उसके बारे में दिखा रहा है। आपका कितना का प्लान है वो दिखाएगा। सेटअप जियो ऑटो प्ले, ये दूसरा चीज़ हो गया। और थोड़ा सा नीचे आप स्क्रॉल कीजिएगा ना तो यहाँ पर जियो ट्रू 5G का ऑप्शन आपको दिखेगा, जो कि आप सामने देख रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चेक 5G readiness, बगल में है 5G coverage check, 5G device check और know more about true 5G। ठीक है, ये चार ऑप्शन है जहां से आप अपने 5G phone में 5G internet को बहुत ही आसानी से Active कर लीजिएगा, एकदम चुटकी बजाते एकदम Active हो जाएगा। क्या करना है आइए जानते हैं। अगर आपके पास 5G phone है और आप अपने मोबाइल में 5G internet Active करना चाहते हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है। ये फर्स्ट ऑप्शन हो गया। यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो ये बता रहा है, आप नीचे देखिए कि Jio welcome offer not applied, stay tune, you will be inform once once Jio welcome offer is applied, kindly ensure you have a 5G compatible device. ठीक है, अगर आपके पास 5G का कॉम्पिटेबल डिवाइस है तो आप अपने फ़ोन में 5G आसानी से Active कर लीजिएगा। अगर है तो ये चारों पांचों, ये जो पांच चार ऑप्शन दिख रहे हैं आपको सारे Active करने होंगे, ईजिली Active हो जाएगा फ्रेंड अगर आपके पास 5G phone रहेगा तब। लेकिन मेरा 4G phone है तो इसमें Active अभी नहीं होगा। तो हम आपको बताते हैं आगे क्या करना है। इसके बाद है आपके पास 5G coverage check area कौन सा है, इस पर टैप कीजिए। आपका फिर ये एरिया पूछेगा आपसे कि आपको इसमें क्या करना है। आप यहाँ से अपने एरिया को सिलेक्ट कर लीजिए, बिहार सिलेक्ट कर लीजिए। फिर उसके बाद आपको आ जाएगा आपका डेहरी, मतलब जो भी आपका शहर है उसको सिलेक्ट कर लीजिए। ये भी बहुत ईजी स्टेप है, इसको बैक करते हैं। इसके बाद आता है फ्रेंड इसके बाद आता है फ्रेंड 5G device check कि आपका डिवाइस 5G है कि नहीं। आप इस पर टाइप करके चेक कर लीजिएगा आपका फ़ोन कौन सा ब्रांड का है। यहाँ पर आप टाइप कीजिएगा तो आ जाएगा जोमी, वीवो है, जोमी है, रियलमी है, सैमसंग है, कौन सा ब्रांड का है आप उसको सिलेक्ट करके आप यहाँ पर मॉडल नंबर चूज करके सिलेक्ट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पर लिख रहा है कि it's it seems you are using a 4G device, यहाँ पर देख सकते हैं। तो buy a 5G device now, हमको बोल रहा है खरीदने के लिए 5G device. यहाँ पर लिख रहा है to enjoy unlimited 5G benefit all you need to is replace your Xiaomi Note 7 Pro with a Jio true 5G enable device. ये बोल रहा है कि आप यहाँ से अपने फ़ोन को एक्सचेंज कीजिए या दूसरा फ़ोन लीजिए, आप उसमें आसानी से 5G internet आसानी से इस्तेमाल कर लीजिएगा। तो इस चीज़ से हम आपको एक वीडियो में हम आपको दो चीज़ बता रहे हैं कि आपके 4G phone में 5G internet नहीं चलेगा। भाई एकदम कंफर्म है, हम आपको यहाँ से लाइव दिखा रहे हैं क्योंकि ये हम नहीं बता रहे हैं, ये जियो का 5G application बता रहा है। यहाँ पर कोई APN, कोई VPN, कोई चीज़ काम नहीं करने वाला है, कोई ट्रिक, क्योंकि ये फ़ोन 4G है। चलिए अब जानते हैं कि हम लोग 4G phone में 5G internet कैसे चलाएंगे। तो फ्रेंड हम आपको एक टॉपिक दिखाना चाहते हैं, यहाँ पर हमने उसको ओपन करके रखा हुआ है। आप देख सकते हैं कि जी बिजनेस हिंदी डॉट कॉम का ये वेबसाइट है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक चीज़ लिखा हुआ है, फ्रॉड अलर्ट, मुंबई पुलिस ने किया लोगों को अलर्ट, 5G का झांसा देकर फ्रॉड कर रहे हैं, धोखाधड़ी ना करें गलतियां। आपको बताते हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा अगर आपके पास 4G phone है तब। तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, एक आर्टिकल है फ्रेंड, देश भर में 5G की सर्विस शुरुआत हो चुकी है। रिलायंस जियो और एयरटेल ने अपनी 5G सुविधा कुछ शहरों में लाइव कर दी है। ये सुविधा दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, वाराणसी जैसे शहरों में मिलने लगी है, लेकिन आपको फिर भी सतर्क रहना होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि 5G service launching के बाद से ही साइबर क्राइम एक्टिव हो गया है। फ्रॉड आपको 5G SIM का सिम को अपग्रेड करने पर एक लिंक भेजेगा, जिस पर आपका क्लिक करते ही लोगों के बैंक अकाउंट से पैसे कटने लगेंगे, यानी कि वो लोग पैसे चुरा लेते हैं। इसी संबंध में मुंबई पुलिस ने एक लोगों को अलर्ट किया है। आइए जानते हैं पूरा मामला। मुंबई पुलिस ने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर एक ट्वीट किया है, जो कि आप यहाँ पर सामने देख सकते हैं। देखिए क्या लिखा है, मुंबई पुलिस का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, यहाँ कोई फेक चीज नहीं है। रिस्क अलर्ट में लिखा हुआ है कि upgradation in tech brings about a new wave a scammer waiting to pounce. एक मिनट थोड़ा सा ये pounce the most recent one of the fraudsters offering to guide you convert to 5G. Do not share your personal banking information or click or any unknown links. ये मुंबई पुलिस का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है और इस पर बताया जा रहा है कि आप किसी भी लिंक पर, कि कोई भी लिंक आपको भेज रहा है कि आपका आप सिम अपग्रेड कर रहे हैं, आप अपने सिम को अपग्रेड कर लीजिए। इस लिंक पर क्लिक करते ही आपका 4G phone से 5G में चला जाएगा। अब भैया मत कीजिए। यहाँ पर देखिए पुलिस, मुंबई पुलिस का यहाँ पर ट्विटर हैंडल है, हम आपको वहाँ यहाँ से समझाने का कोशिश कर रहे हैं। अगर आपका 4G phone है तो आप उसमें 4G चलाइए, 5G phone है तो 5G चलाइए। कोई भी ऐसा लिंक पर क्लिक मत कीजिए, आपका अकाउंट खाली हो सकता है। हमने आपको अपने इस वीडियो में लाइव दिखाया है। आगे आपको पढ़ना होगा तो आप जी बिजनेस के वेबसाइट पर आकर आराम से इस आर्टिकल को पढ़ लीजिएगा। मेरा इस वीडियो बनाने का यही मकसद था कि आप अपना 5G phone में 5G Active कीजिए, 4G phone में 4G चलाइए। लेकिन फ्रेंड अगर आपके साथ कुछ इस प्रकार का गलत सलत फ्रॉड हो जाएगा, आपका पैसा किस पैसे किस काम के लिए है आपके खाते में, शादी के लिए है, कोई और इमरजेंसी काम के लिए, अगर कोई चुरा लेता है फ्रेंड तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो आप इस चीज़ से बचिए और कोई भी फेक वीडियो, फेक लोग और फेक लिंक के चक्कर में न रहें। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपको वीडियो मेरा पसंद आया होगा तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमसे जुड़िए, क्योंकि इस तरह के वीडियो हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।